Hello everyone, we are back with a new question. Find the input impedance of the circuit and the current from voltage source. इस voltage source से जितनी current फ्लो हो रही है वो बतानी है और इसका impedance बताना है। तो voltage source ये है, यहाँ से मैंने मान ली आई वन current फ्लो हो रही है, इस वाले में मैंने मान ली आई टू current फ्लो हो रही है, ठीक है। ए, मुझे जेड इन बताना, यानी इनपुट impedance. इनपुट impedance मैं कहाँ से देखता हूँ, यहाँ से। तो जेड इन जो होगा मेरा, मुझे क्या दिखाई देगा, ये वाला voltage source अपॉन ये वाली current, इसी को तो मैं जेड इन कहूँगा, ठीक है। तो मुझे आई वन भी चाहिए और जेड इन भी चाहिए। आई वन आ जाएगा फिर जेड इन भी आ जाएगा। तो इसका इक्विवेलेंट Circuit ड्रॉ कर, शुरू करते हैं। इक्विवेलेंट Circuit ड्रॉ करो इसका, कैसे करते हैं, जो कपल्ड इंडक्टर्स होते हैं उनके सीरीज में डिपेंडेंट voltage source आ जाता है बस, और कुछ नहीं। बाकी का एज इट इज ड्रॉ करना है, बाकी का एज इट इज ड्रॉ करो बिना चेंज किए कुछ। फोर ओम ये आ गया कपल्ड इंडक्टर यानी जे एट का, इसके सीरीज में आ जाएगा एक voltage source, ठीक है। इसकी पोलरिटी क्या होगी अभी डिसाइड करेंगे हम। एक ही दूसरा कपल्ड इंडक्टर, उसके साथ voltage source और बाकी का Circuit एज इट इज। ये जे फोर ओम, ये सिक्स ओम, ये माइनस जे सिक्स ओम, ये जे टेन ओम, ठीक है। कपल्ड इंडक्टर ये दोनों या, याद रखना। और Mutual inductance कितना देखा, जे थ्री। तो Mutual inductance इसमें current ऐसे फ्लो हो रही है आई वन और इसमें आई टू इस टाइप से। तो इसमें कितनी current आएगी, इसमें इसकी जो वो होगी पोलरिटी क्या होगी, पोलरिटी डिसाइड करते हैं। देखो ये आई वन current इस वाले डॉट में एंटर कर रही है और आई टू इस वाले डॉट में एंटर कर रही है, तो ये कौन सा केस हो गया हमारा, एंटर एंड एंटर का, ठीक है। दोनों डॉटेड टर्मिनल में क्या हो रही है, केस current एंटर कर रही है, ठीक है। पहले में एंटर, दूसरे में भी एंटर। जब ये होता है तो पोलरिटी जो होती है वो क्या होती है, positive negative in the direction of current, जिस डायरेक्शन में current फ्लो हो रही है, ठीक है। ये voltage source की पोलरिटी हो गई, इसको याद रखना। तो voltage source की पोलरिटी पहले पॉजिटिव देन नेगेटिव, ऐसे करके आ रही है ऊपर से current, तो पहले पॉजिटिव देन नेगेटिव। ये current ऐसे जा रही है तो पहले पॉजिटिव देन नेगेटिव, ठीक है। इसकी वैल्यू कित-, कितनी होगी, तो Mutual inductance, Mutual inductance दे रखा मुझे J three multiply by current in second coupled conductor, ध्यान से सुनना, current in second coupled, coupled inductor कितनी है, तो इस वाले ये है कपल्ड इंडक्टर, इसमें कितनी current फ्लो हो रही है आई टू, ठीक है, ऐसे इसके लिए mutual inductance multiply by, uh, current in first coupled inductor. तो फर्स्ट कपल्ड इंडक्टर कौन सा, ये वाला, तो इसमें current क्या आ रही है, I one, ठीक है, वो ऊपर जा रही है नीचे आ रही है उससे कोई मतलब नहीं, बस इतनी देखनी है कितनी फ्लो हो रही है उसमें, बस हो गया। उसके बाद आप क्या करना, केवीएल लगाते हैं इसमें, तो इसमें केवीएल लगाएंगे तो मुझे क्या मिलेगा, जे थ्री I one, देखो आई टू इससे भी इससे भी इससे भी इससे भी फ्लो होगी, तो कितना आ जाएगा, J ten minus J six, six plus J four I two equal to zero. यहाँ से निका-, निकालो I one की वैल्यू, I one की जो वैल्यू आएगी वो आएगी minus eight plus J six upon three I two. इसको मैंने कह दिया इक्वेशन नंबर वन। फर्स्ट वाले में अब केवीएल लगाओ तो आ जाएगा कितना, minus ten at an angle of zero. देखो I one इससे फ्लो होगी इससे भी होगी, यानी four plus J eight I one plus J three I two equals to zero. I one की वैल्यू हमें पता है, यहाँ से I one की वैल्यू मैं यहाँ पर रख दूंगा, इसको मैं इधर ले गया, four plus J eight minus eight plus J six upon three I two और J three I two is equals to ten at an angle of zero. तो यहाँ से आई टू की जो वैल्यू निकालेंगे हम कितनी आएगी, आई टू जो सोल्व होकर आएगा वो आएगा thirty at an angle of zero minus eighty minus J thirty one. तो इसको जब सोल्व करेंगे तो आएगा इसके, इसका उसमें चेंज कर रहा हूँ मैं फेजर में, zero point three five at an angle of minus two zero one point one eight, ठीक है। नेक्स्ट ऐसे ही I one की वैल्यू, आई टू की वैल्यू आ चुकी है, I one की, की जगह रख दो इसमें पहले इक्वेशन में, तो कितनी आ जाएगी, minus eight plus J six upon three multiply by zero point three five at an angle of two hundred one तो, पॉइंट वन एट इतने डिग्री, ठीक है, एम्पियर। तो यहाँ से I one solve होके आएगा, I one को जब सोल्व करेंगे तो आएगा one point one six at an angle of minus fifty eight point zero five इतने डिग्री एम्पियर। तो I one की वैल्यू पूछी थी हमसे, यानी सोर्स से जो निकलने वाली current है वो कितनी होगी, I one थी हमारी, I one की वैल्यू आ चुकी है। और हमसे पूछा गया था जेड इन, जेड इन कितना होगा, जेड इन की मैंने वैल्यू बताई थी, ये टेन है, सिक्सटीन नहीं ten, ten at an angle of, uh, zero divide by I one.
आई वन कितना आया मेरा? One point one six at an angle of minus fifty eight point zero five. इसको जब डिवाइड करेंगे तो आएगा हमारा एट पॉइंट सिक्स टू, एंगल हो जाएगा, ये ऊपर जाएगा प्लस हो जाएगा फिफ्टी एट पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है, इतने ओम। तो जेड इन की भी वैल्यू आ चुकी है हमारी कितनी, eight point six two at an angle of fifty eight point zero five ohm. I, I one की वैल्यू आ गई, जेड इन की वैल्यू आ गई, ठीक है, यही हमसे पूछी गई थी। आई होप आपको समझ आएगा, ठीक है। मैंने बता दिया पोलरिटी और ये सब ही इंपॉर्टेंट है बस, बाकी का तो के बी एल के, अ, ही लगाना, उसी के ऐसे ही सारा काम चल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, और थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।